साथियों, स्वागत है आपके अपने चैनल हरियाणा कौशल में। ले साथियों, आप साथियों के अंदर जमानू जबरदस्त वीडियो लेके आया हूं, क्योंकि बहुत से साथियों के बार बार कमेंट आने लग रहे थे अगर जी पूरा सिलेक्शन का जो प्रोसेस है तो उसकी बताने की कोशिश करी जाओ भाई के प्रोसेस अपनाया जाओ हरियाणा कौशल रोजगार निगम की तरफ से, भाई नंबर वगैरह किस प्रकार था ऐड हुआ है, अब एक्सपीरियंस का क्या फायदा है, क्योंकि बहुत से साथियों के मन में यूँ भी सवाल आ रहा है अब एक्सपीरियंस का क्या फायदा है, तो पूरी राम कहानी बताने की कोशिश करांगे, पूरी सटीक जानकारी है भाई एक्सपीरियंस वाला तो किस प्रकार से बेनिफिट दिया जावा है और बिना एक्सपीरियंस वाले को किस प्रकार का बेनिफिट दिया जावा साथियों, तो पूरी वीडियो को लास्ट तक जरूर देख लेना। तो उससे पहले देख लो साथियों, जैसे हरियाणा कौशल रोजगार निगम ने पांच भर्तियां चलाई दी तो इनमें अलग अलग कंडीशन मानी जाओगी सारिया में। तो सबसे पहले मैं आप साथियों ने बता दूं भाई जोन सी भर्ती में एक्सपीरियंस मांग रखा है तो वह भर्ती अलग तक काउंट करी जाओगी। जिस तरह मान ले साथियों या पीएन की भर्ती निकाली गई थी इनकी, भाई पीएन की जो भर्ती निकाली थी साथियों, तो इस पीएन की भर्ती में कोई भी एक्सप्रेस नहीं मांग रखा इनने, इनने सीधा डायरेक्ट यानी कि पीएन की भर्ती के लिए दसवीं पास मांग रखा साथियों, तो इसका डाटा अलग तक काउंट कराया जाओगा। और दूसरी बात है जे भाई यानी कि या जो भर्ती है और या जो भर्ती है तो इन दोनों के अंदर एक्सप्रेस मांगा गया था, तो इनको अलग से प्रेफरेंस दी जाओगी। तो वो पूरा प्रोसेस बताऊंगे आपने। भाई डाटा एंट्री ऑपरेटर की है अलग तक मांग रखी है, बस सिर्फ उसकी यानी कि नॉलेज होनी चाहिए, अब कंप्यूटर चलाना आना चाहिए और उसके पास में या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, तो इनका अलग तरह डाटा काउंट कराया जाओगा। तो सारा प्रोसेस बता देता हूं साथियों आपको। तो देख लीजिए साथियों, सबसे पहले बता दें भाई जिस साथी के पास में एक्सपीरियंस वगैरह की जो पोस्ट अप्लाई कर रखी है तो उन साथियों की किस प्रकार तक कंसिडर्ड कराया जाओगा। तो सबसे पहले तो देख लीजिए साथियों, फर्स्ट प्रेफरेंस उस साथी दी जा दी जाओगी जिसके पास में एक्सपीरियंस कैंडिडेट यानी कि सेम जॉब रोल का भाई उसी डिपार्टमेंट में यानी कि हरियाणा का किसी भी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट के अंदर उसने काम कर रखा है भाई, और वो सेम डिस्ट्रिक्ट का है यानी कि उसी डिस्ट्रिक्ट तक वो बिलोंग करा है, तो उस साथी ने सबसे पहले प्रेफरेंस दी जाओगी साथियों, जो एक्सपीरियंस की जो जॉब मांग रखी है उनके अंदर। दूसरी बात है कि भाई फिर जो यो फर्स्ट नंबर थी अगर यो फॉलो नहीं करता, अब वो सोम डिस्ट्रिक्ट का हमारे पास कोई भी कैंडिडेट नहीं आता जिसने अप्लाई कराया फॉर्म है, तो उसमें तो उस कैंडिडेट की प्रेफरेंस दी जाओगी जिसने पूरा हरियाणा में करी है भी कोई गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में काम कर रखा हो उसे जॉब के तहत। ठीक है साथियों, बस तीसरा पॉइंट मैंने नो लिख रखा है, अब जो पहला भी पूरा नहीं करता और ये दूसरा भी पूरा नहीं करता तो फिर उसकी यानी कि मेरिट बेस पर एलिजिबल कैंडिडेट के तौर पर माना जाओगा, यानी कि जो सिलेक्शन क्राइटेरिया दे रखा आठ पॉइंट आठ नंबर, तो इसके हिसाब से उतनी सिलेक्शन दी जाओगी। और जो चंडीगढ़ और पंचकूला में जो उसने काम कर रखा है तो इनकी सेम यानी कि डिस्ट्रिक्ट के तौर पर माना जाओगा साथियों। तो सबसे पहले प्रेफरेंस दो भाई, या देख लो भाई जो एक्सपीरियंस कैंडिडेट हैं जिसका एक्सपीरियंस यानी कि मांग रखा किसी भी पोस्ट के अंदर है, तो उनका यानी कि इस प्रकार से सिलेक्शन कराया जाओगा साथियों। ठीक है, तो भाई दूसरी बात कर लिया भाई, कई साथी ने पूछा है भाई बिना एक्सपीरियंस वाले का के रहोगा, अब जिसकी यानी कि भाई जो एक्सप्रेस यानी कि पोस्ट का अंदर भी नहीं मांग रखा तो उनका जो सिलेक्शन है वो आठ पॉइंट आठ नंबर जो पैरा दे रखा है तो इसके हिसाब तक कराया जाओगा साथियों। तो आगे आपकी आठ पॉइंट तीन नंबर पैरा भी बता दूं साथियों, जिसके अंदर लिख रखा है अब निगम जब भी कोई नई एडवर्टाइजमेंट करेगा, अगर निगम के पास वो रजिस्टर्ड कैंडिडेट अवेलेबल नहीं होंगे तो उसी वेस में निगम जो है वह नई जॉब रोल के लिए यानी कि पब्लिश करेगा और अखबार में भी देगा और एडवर्टाइज भी काटेगा। तो उसी का हिसाब था यानी कि इनका अलग अलग था, फिर वह अपनी एडवर्टाइज करनी शुरू कर देगा अगर उसके पास कैंडिडेट अवेलेबल नहीं होंगे तो। ठीक है साथियों, यानी कि भाई अभी जो भर्तियाँ निकली हैं तो इनके कैंडिडेट इनके पास में अवेलेबल नहीं थे इतने, तो इसीलिए इनने फिर एडवर्टाइज कराया है इसको। ठीक है साथियों, आगे जब एज खातर भी कई साथी पूछे हैं तो वह एज का आपका क्राइटेरिया रहेगा अठारह साल तक लेके बयालीस साल तक का। ठीक है, और भाई जो साथी यानी कि साठ साल लग की एज लग का है भाई, तो उनकी यानी कि जो आगे जॉब करेगा तो उनकी साठ तो ऊपर नहीं रखा जाओगा साथियों। यानी कि अठारह तक बयालीस साल का इसमें कोई भी साथी हो तो सारे के सारे फार्म इसके अंदर भर सको हो साथियों। ठीक है भाई। अच्छा, आगे क्वालिफिकेशन इन्होंने दे रखी है, अब जो हमने एनेक्सर लगा रखा है जॉब रोल का, तो उसी के हिसाब से सारी एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगी जाओगी और उसी के हिसाब से जो डिपार्टमेंट है वो अपना इंडेंट रेज करके भेजेगा। अब हमने इस क्वालिफिकेशन का बंदा चाहिए और इस प्रकार से चाहिए। और एक्सप्रेस भाई एलिजिबल क्राइटेरिया यानी कि इंक्लूड कर सका वह कोई भी डिपार्टमेंट जब इंडेंट भेजेगा तो वो अपने हिसाब से डिमांड कर सका, वह मैंने एक्सप्रेस बंदा चाहिए अगर बिना एक्सप्रेस का बंदा चाहिए साथियों। ठीक है, और उस तक आगे इनू कहते हैं बस जिद में उनकी शॉर्ट लिस्ट करांगे तो उस प्रत्येक कैंडिडेट के पास में यानी कि एसएमएस या ईमेल के द्वारा भेजा जाओगा डिम्प्लॉयमेंट offer letter. ठीक है, और फिर उस कैंडिडेट तो उसकी इच्छा पूछी जाओगी, अब ओ HKRN में यानी कि कॉन्ट्रैक्ट जो आपको दिया गया है तो उसके तहत तो जॉब करने का इच्छुक है या नहीं इच्छुक है। अगर वो उसको कुछ लिमिट दी जाओगी, अगर वो उस लिमिट के तहत उस offer letter को उसको एक्सेप्ट नहीं करता तो उस केस में उस कैंडिडेट को यानी कि एलिजिबल नहीं माना जाएगा, तो माना जाएगा भाई ये कैंडिडेट उस पोस्ट के लिए एलिजिबल नहीं, यानी कि अपना करने के लिए इच्छुक नहीं है साथियों। ठीक है, तो पूरा मामला यूं दे रखा भाई इसके अंदर सारा, और फिर उसी हिसाब से जो कोई एक्सेप्ट कर लेगा तो उसी हिसाब से उस कैंडिडेट यानी कि फाइनल केस बना के तो उस कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्ट कर लिया जाएगा साथियों। ठीक है, तो आगे देख लीजिए साथियों जो आठ पॉइंट आठ नंबर पैरा दे रखा है तो इसके अंदर बाकायदा लिख रखा है जो मेरिट लिस्ट बनाई जाओगी जो एक्सप्रेस कैंडिडेट के अलावा होगा तो उस कैंडिडेट की इस प्रकार का जो पैरामीटर दे रखा हमने तो इसका प-, इस का हिसाब से जो है मेरिट लिस्ट बनाई जाओगी साथियों। तो देख लीजिए बस साथियों, सबसे पहले जो एनुअल इनकम है यानी कि जिस साथी की भाई एक लाख रुपया तक कम है और या पूरे एक लाख रुपये है तो उस कैंडिडेट थी पचास नंबर पचास पॉइंट मिलेंगे साथियों। ये बहुत से साथियों के ये भी सवाल आए थे जी मेरी तो पूरी एक लाख रुपये verify हो रही है, तो उस साथी ना पूरे के पूरे पचास पॉइंट दिए जाएंगे। अगर एक लाख एक रुपया verify हो रही है तो फिर अगला क्राइटेरिया शुरू हो जाए तो चालीस पॉइंट मिलेंगे।
एक लाख तक लेके एक अस्सी लाख के, जिसकी एक पॉइंट अस्सी इनकम है तो उस साथी ने पूरे के पूरे चालीस नंबर दिए जाओगे साथियों, ठीक है भाई। कई साथियों के सवाल आते इस विषय में भी। तो अगला बता दिया भाई एज को लेके, एज को लेके जो पंद्रह पॉइंट दिए गए हैं तो इसका भी पूरा सिलेक्शन बता दूंगा। अब कई साथियों के नू भी कमेंट आए थे जी मेरी तो एज अठारह से चौबीस तक जो कर थोड़ी सी कम है, दो महीने तीन महीने, तो उसका भी पूरा सिस्टम बताऊंगा मैं लिख रखा है। बाकी बता दिया भाई स्किल क्वालिफिकेशन है, कोई एन एस क्यू सर्टिफिकेट है, जैसे कोई जॉब मांग लिया लगता है इस जिस तरह मल्टी स्किल वर्कर की मांग रखी है और उसमें आपके पास में एन एस क्यू सर्टिफिकेट मांग रखा है, लगता है भाई एन एस क्यू सर्टिफिकेट उसे जॉब करता है तो आपने लगा दिया। कोई आपने कोई भाई जो कर ली बस बासा में कोई भाई मैकेनिकल का काम करेड़ा है, कोई इंजीनियरिंग का काम करेड़ा है, कोई अलग तक कोई स्केल सीख रखी है, तो उसके हिसाब में साथियों ये बीस पॉइंट आपकी दिए जाओगे, ठीक है। अच्छा, अब आगे सोशल इकोनॉमिक क्राइटेरिया दे रखा भाई आप ती पाँच नंबर दिए जाओगे, तो इसके अंदर भी एक और पॉइंट दे रखा तो भी आपने बताऊंगा, पूरी वीडियो देख लेना। अब CET by eligible criteria मैंने कहा भाई दस नंबर, तो ये इन तीनों जब का मांग रखा है, जब यो जो स्कोर लिस्ट जो एग्जाम की जो बन के आओगी तो उसके हिसाब से यो पैरामीटर बनाया जाओगा साथियों, ठीक है। और अभी तक यो कंसिडर्ड कौन कराया जाता क्योंकि अभी तक इनका जो है भाई एग्जाम के जो स्कोर हो आया नहीं है भाई, किसी के पचास नंबर हैं, किसके यानी कि सैंतालीस पॉइंट पाँच नंबर और किसके हुए कम नंबर है, तो उसके हिसाब तक कराया जाओगा। अच्छा भाई एज ऑफ यानी कि डिप्लॉयमेंट पर अगर उसने एक और पॉइंट देख लो साथियों, जिस साथी ना भाई जो प्रेफरेंस भरवाई जान लग रही है तो इस प्रेफरेंस के अंदर जब कोई साथी वो उसे डिस्ट्रिक्ट का है और उसे डिस्ट्रिक्ट की जो प्रेफरेंस फील करने लग रहा है, जिस तरह मान ले मैं हिसार का हूँ और हिसार में डालू हूँ, तो उस साथी थी दस पॉइंट और देने का काम कराया जाओगा साथियों, ठीक है भाई। अच्छा आगे भाई मुख्यमंत्री अंत्योदय परिवार उत्थान Yojna है, तो इन साथियों दी बता दिया भाई जिसकी एक लाख ते इनकम कम है तो उन सारे साथियों दी वो पचास नंबर दिए जाओगे। तो इस प्रकार ते यानी कि भाई डेढ़ सौ अंक का पॉइंट जो है बना दिया गया है साथियों, ठीक है भाई। अच्छा आगे बता दिया भाई इन तीनों क्या भाई अगर कोई इस क्राइटेरिया में पूरा नहीं करता किसी भी कंडीशन में तो उसकी यानी कि इस पैरामीटर का स्कोर का कैंडिडेट का एलिजिबल नहीं माना जाओगा वो उस साथी ने, ठीक है, यानी कि वो अगर कोई भी स्कोर पूरा नहीं करता है तो। अच्छा अब आगे नू बता दिया भाई जो CET का एग्जाम जो क्वालिफाई करेगा तो उसका फाइनलाइज होने के बाद में <clears throat> उन्हीं कैंडिडेट को इसके अंदर भाई अलग तक जो नंबर वगैरह हमें दिए जाओगे, ठीक है। उसके बाद में आगे नू बता दिया भाई जो दो साथी जिस तरह मान ले भाई एक, एक व्यक्ति के बन गए एक सौ चालीस नंबर और दूसरा के फिर बन गए एक सौ चालीस नंबर, तो इन दोनों में तो सबसे पहला प्रेफरेंस किसकी दी जाओगी, तो सबसे पहला प्रेफरेंस इन तीनों लिख दिया जो मुख्यमंत्री अंत्योदय परिवार उत्थान Yojna के तहत आओगा, जिसकी इनकम एक लाख या एक लाख से कम होगी तो उनकी लिया जाओगा। दूसरी बात पॉइंट में लिख दिया जिसकी एज यानी कि ज़्यादा होगी, जिस तरह कोई एक चौबीस का साल का आ गया एक सौ, एक सौ चालीस नंबर में और फिर दूसरा फिर चौबीस साल का आ गया वो यानी कि पच्चीस साल का आ गया, तो फिर उसने पच्चीस साल वाले ने जॉब दी जाओगी साथियों, ठीक है।
अच्छा, आगे फिर इन दिनों बता दिया भाई, यानी कि जो लवर यानी कि एनुअल इनकम होगी जिस भी फैमिली की भाई अंत्योदय उत्थान में भी आ गए और ये भी नंबर कंसिडर्ड हो गए, तो जिसकी भी फैमिली इनकम कम होगी तो उसकी लिया जाओगा साथियों, ठीक है। तो इस प्रकार से यानी कि भाई सबसे पहले कैंडिडेट को यानी कि रूल उप-, एरिया के हिसाब से फिर प्रेफरेंस उनमें भी दी जाओगी साथियों। तो इस प्रकार से भाई जो दो कैंडिडेट के एक से नंबर आ गए तो इस प्रकार से उनकी दिया जाओगा। और जब रिजर्वेशन पॉलिसी के कई साथियों के कमेंट आने लग रहे थे जी हमने भी इसमें बेनिफिट दिया जाना चाहिए, लेकिन इनमें इस साफ साफ लिख दिया भाई ऐसा कोई भी यानी कि क्राइटेरिया नहीं बनाया जाएगा, क्योंकि वो कोई एग्जाम नहीं ले रहे हम, इसमें तो सिर्फ शॉर्ट लिस्ट कर रहे हैं कैंडिडेट को। तो शॉर्ट लिस्ट करने के हिसाब में हम इसको भाई सीधा सीधा डायरेक्ट काटेंगे, इसमें कोई रिजर्वेशन वगैरह का कोई भी सिस्टम नहीं रहेगा साथियों, ठीक है। तो लव साथियों इस प्रकार तक आ रही हैं, जो एज के हैं वे नंबर काउंट करे जाएंगे। अगर किसी साथी की अठारह तक यानी कि चौबीस साल की एज है तो उतनी मिलेंगे पाँच नंबर, और चौबीस तक तीस की है तो मिलेंगे दस नंबर, और तीस से छत्तीस की है तो वह पंद्रह नंबर, छत्तीस से बयालीस की है तो दस नंबर, और बयालीस तक अबो का है तो शून्य नंबर मिलेगा, अब उसने कोई भी नंबर नहीं दिया जाएगा। और टोटल उनमें मैक्सिमम पंद्रह नंबर मिल सके हैं साथियों, ठीक है। तो अपनी अपनी एज के हिसाब से देख लेना आप, जैसे चौबीस से तीस का क्राइटेरिया लेके चलना हाँ, तो वह जिस कर मान ले पंद्रह नंबर मिल गए इस साथ, यानी कि दस नंबर मिल गए, चौबीस से तीस वाले दस नंबर तो ये मिल गए, ठीक है। फिर उसका बाद में जब स्किल क्वालिफिकेशन भी है किसी के पास में, अगर वो उसी तरह रिलेटेड यानी कि बस जुकर मान ले दसवीं पास में अगर क्या है और दसवीं में के हिसाब से एन एस क्यू सर्टिफिकेट वगैरह यो ले क्या है, तो बीस पॉइंट इसकी अलग तक ये दिए जाओगे साथियों, ठीक है। यानी कि तीस पॉइंट इसके बन गए भाई यो, यो भी ले रहा हुआ। अच्छा, अब आगे बता दें भाई सोशल इकोनॉमिक क्राइटेरिया यानी कि भाई घर में जॉब वगैरह का तो ऑप्शन हिंदी डाला को नहीं था साथियों, जो कि अभी जो नई भर्ती चल रही तो उसके अंदर डाला गया है। इसमें सिर्फ इनकी ये तीन पॉइंट बताए थे भाई सोशल इकोनॉमिक क्राइटेरिया में। अगर कोई विधवा है तो इन साथियों के भी कमेंट आओ थे, अब विधवा को क्या बेनिफिट दिया जाओ तो पाँच पॉइंट आपने मिलेंगे भाई लगता है। अगर उसके पिताजी की यानी कि भाई यानी कि बयालीस साल का उसका पिताजी था, उसके पिताजी की यानी कि बयालीस साल की एज तक पहली पहली उसकी डेथ हो चुकी है, तो उस साथी ने भी इसमें पाँच नंबर दिए जाएंगे। अगर उसकी भाई पंद्रह साल से कम की उम्र थी जो कैंडिडेट अप्लाई कर रहा है और उसके पिताजी की मृत्यु हो जाती है भाई, तो उसको भी यानी कि पाँच नंबर दिए जाएंगे साथियों। टोटल पाँच नंबर इनको मिलेंगे भाई, यानी कि बीस दस तीस और पाँच पैंतीस नंबर मान ले इसके हो गए साथियों, ठीक है। तो फिर इसी हिसाब से भाई अगर CET एग्जाम में भाई जो हायर यानी कि then job role होगा तो इसका जब कंसिडर करा जाएगा, जब यो CET का एग्जाम यानी कि जो रिजल्ट निकाल दिया जाएगा साथियों, तो दस पॉइंट नंबर इनके अलग तक काउंट करे जाएंगे। अच्छा, अब आगे फिर दस नंबर उसकी दिए जाएंगे भाई जो यानी कि जो प्रेफरेंस फील करवाई जाने लग रही साथियों, और वो प्रेफरेंस अपना डिस्ट्रिक्ट की देवा है तो दस नंबर उसकी दिए जाएंगे साथियों, ठीक है। जब आगे फिर मुख्यमंत्री अंत्योदय परिवार उत्थान Yojna के तहत आवा है, एक लाख से इनकम उसकी कम है तो पचास पॉइंट उस साथी थी दिए जाएंगे साथियों। तो इस प्रकार से सारा सारा सिलेक्शन you कराया जाओगा साथियों, ठीक है।
तो देख लीजिए साथियों जो मैक्सिमम क्राइटेरिया रहेगा पॉइंट का वो डेढ़ सौ नंबर लग रहा होगा, यानी कि डेढ़ सौ नंबर इस प्रकार से तारे काउंट करे जाओगे। अब फैमिली इनकम आपको बता दिया उसी हिसाब से अपनी काउंट कर लो। एज का जो सिलेक्शन दे रखा उसी के हिसाब में रहेंगे और स्किल क्वालिफिकेशन बीस पॉइंट रहेंगे। अब सोशल इकोनॉमी के पाँच नंबर मिलेंगे। CET वाला अभी कोई कंसिडर्ड कौन कराया जाओ साथियों, क्योंकि दस पॉइंट अगर उसकी भाई एग्जाम वगैरह का स्कोर आओगा तो उसके हिसाब से काउंट करे जाओगे। अब यानी कि भाई अगर वो उसी डिस्ट्रिक्ट की प्रेफरेंस दे तो दस नंबर उसके हो गए। अब मुख्यमंत्री परिवार उत्थान में आओ तो पचास नंबर उसके हो गए। तो इस प्रकार से वो मनाया जाओगा। और फिर जो एनुअल इनकम आपकी दी गई है उसमें दस तक ले गए, यानी कि चालीस पॉइंट आपके माने गए हैं। ये बहुत से साथी नु भी कमेंट आते जी मेरी तो फिर आठ लाख दिखाए की तो फिर मेरे अकाउंट को नहीं हुआ है, मेरी दस लाख दिखाए की। तो साथियों आपके अकाउंट इस प्रकार तो होंगे, जो छः लाख तो चार तो छः लाख की है तो दस पॉइंट आपकी मिलेंगे, ढाई तो चार की है तो बीस पॉइंट मिलेंगे, एक तो अस्सी तो ढाई की है तो तीस पॉइंट मिलेंगे, और एक अस्सी लाख की है, एक अस्सी है या एक अस्सी से कम है तो वह उस साथी ने यानी कि चालीस पॉइंट ध्यान का काम करा जाएगा। जिसकी छः लाख तक ऊपर है तो उसकी शून्य पॉइंट मिलेंगे, लेकिन जॉब में तो कंसिडर्ड वो कराया जाएगा साथियों। ऐसा नहीं है वो उसकी जॉब नहीं मिलेगी, हो सका है भाई इस क्राइटेरिया दी यानी कि पूरा करते हुए कम उनकी जितनी वाले पोस्ट हो डेढ़ सौ और उसमें तो बैठे हो इनके पास में एक सौ चालीस, तो मैं दस व्यक्ति इनमें तो ऊपर वाली इनकम वाले लिए जाऊंगे साथियों। ऐसा नहीं है उनको जॉब नहीं मिलेगी। आगे भाई एनुअल इनकम का बता दिया भाई अपने परिवार के हिसाब से किस प्रकार से, यानी कि जो मेल है वो उसके फादर है उसकी मदर है तो सारा की कंसिडर्ड करी जाओगी। अगर फैमिली में अनमैरिड है भाई इस प्रकार से इनकी सारा अपना अपने हिसाब से बताया रखा सारा वह किस प्रकार से उनका जो फैमिली की जो Ppp I D बना रखी तो उसके हिसाब से सारा कंसिडर्ड कराया जाओगा साथियों। तो ले साथियों इस प्रकार से सारा यो सारा का सारा कंडीशन रहूंगी और सारे ये रूल रेगुलेशन आपको ऊपर लागू होंगे, तो उसी हिसाब से आपका यानी कि डाटा काउंट कराया जाओगा, वह किसके नंबर ज़्यादा तो उसी हिसाब से आपके ऊपर शॉर्ट लिस्ट कराया जाओगा। तो यो तारा सारा सिस्टम था साथियों, तो आपका समझ में आ चुका होगा। आप साथी ने वीडियो देखी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।